Hello friends, welcome to my study fit of physical education channel. New practice का ये तिरालीसवां वीडियो है। जैसे कि मैं M P और two three U P T G T P G T U P L T grade B P S C T R E four and अन्य सभी Physical Education competition exam के लिए डेली बेसिस प्रैक्टिस करा रही हूँ दोस्तों। तो समय नष्ट न करते हुए चलते हैं आज के क्वेश्चंस की तरफ। डेली बेसिस पर आप मेरे साथ प्रैक्टिस करते रहिए। तो क्वेश्चन नंबर वन है, ध्यानचंद स्टेडियम है, Dhyanchand stadium is located in. तो दोस्तों ये आपको ध्यान में रखना है कि ध्यानचंद जो स्टेडियम है वो लखनऊ में स्थित है और जो मेजर ध्यानचंद राष्ट्रीय स्टेडियम है वह नई दिल्ली में स्थित है। जो पहले नेशनल स्टेडियम के नाम से जाना जाता था उसका नाम बदल करके 2002 में मेजर ध्यानचंद नेशनल स्टेडियम रख दिया गया है और जिस पर प्रथम एशियाई गेम हुआ था। एंड ध्यानचंद स्टेडियम लखनऊ में है, मेजर ध्यानचंद नेशनल स्टेडियम दिल्ली में है, याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर दो है, शारीरिक शिक्षा मूलतः एक है, Physical Education is basically a. तो दोस्तों मूलतः शारीरिक शिक्षा जीव विज्ञान संबंधी आवश्यकता है, बायोलॉजिकल रिक्वायरमेंट है, क्योंकि शारीरिक शिक्षा को हाल के वर्षों में फिजिकल एंड मेंटल यानी कि शारीरिक और मनोवैज्ञानिक वो मानसिक और मनोवैज्ञानिक स्वास्थ्य के उत्थान हेतु महत्वपूर्ण पहलू के रूप में माना जाने लगा है। यद्यपि शारीरिक शिक्षा व गतिविधि मूलतः एक जीव विज्ञान संबंधी आवश्यकता होती है। क्वेश्चन नंबर थ्री है, शरीर की टूटी फूटी मांसपेशियों को ठीक करने के लिए निम्न में से क्या आवश्यक है? Which of the following is required to repair damage muscles of the body. तो दोस्तों जैसा कि आप जानते हैं कार्य के आधार पर पोषक तत्वों को तीन भागों में डिवाइड किया गया है। ऊर्जा प्रदान करने वाले जिसमें कार्बोहाइड्रेट एंड वसा आता है, शरीर का टूट फूट की मरम्मत व निर्माण करने में प्रोटीन आता है, शरीर के रोगों से रक्षा करने के लिए विटामिन एंड मिनरल्स आते हैं। तो टूट फूट की मांसपेशियों को ठीक करने के लिए क्या आवश्यक है? तो प्रोटीन की आवश्यकता होती है। क्वेश्चन नंबर फोर है, किसी खेल को ओलंपिक में सम्मिलित होने के लिए कम से कम कितने देशों में खेला जाना चाहिए? तो दोस्तों यहाँ पे शीतकालीन ग्रीष्मकालीन नहीं पूछा है, जबकि होता क्या है कि दो प्रकार के ओलंपिक्स होते हैं, शीतकालीन और ग्रीष्मकालीन। और ग्रीष्मकालीन ओलंपिक में सम्मिलित होने के लिए किसी खेल को विश्व के चार महाद्वीपों के कम से कम पचहत्तर देशों में खेला जाना चाहिए। एंड शीतकालीन ओलंपिक खेलों में प्रतियोगिता में किसी खेल को सम्मिलित होने के लिए विश्व के तीन महाद्वीपों में कम से कम पच्चीस देशों में खेला जाना चाहिए। तो यहाँ पे पच्चीस आपका राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर पाँच है, क्रॉस वेबर टेस्ट का प्रयोग क्या माप के लिए किया जाता है? तो दोस्तों क्रॉस वेबर टेस्ट में छः आइटम्स आते हैं जो न्यूनतम पेशीय ताकत यानी मिनिमम मस्कुलर स्ट्रेंथ को मापा जाता है। क्वेश्चन नंबर सिक्स है, ओलंपिक मशाल सर्वप्रथम जलाया गया था। तो दोस्तों ओलंपिक मशाल को सबसे पहले 1928 में जलाया गया था एम्स्टर्डम ओलंपिक में। उसके बाद आधिकारिक रूप से इसे जलाया गया था 1936 बर्लिन ओलंपिक में, याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर सेवन है, किसी एथलीट द्वारा व्यवहृत उपस्करों में से किसकी लंबाई मात्र 2.5 सेंटीमीटर होती है? तो दोस्तों which are the following equipment use by a athlete is only 2.5 centimetre long. तो जो शूज होता है दोस्तों, शूज जो है ट्रैक एंड फील्ड में जूते में ज़्यादा से ज़्यादा कितने स्पाइक यानी कि किल होते हैं, तो ग्यारह किल होते हैं कुल। एंड सिंथेटिक ट्रैक पर ऊंची कूद और जेवलिन को छोड़कर अन्य सभी स्पर्धा के लिए जूतों की जो स्पाइक्स यानी किल होती हैं ज़्यादा से ज़्यादा उसकी लंबाई नाइन एम एम होती है, नौ एम एम। जबकि ऊंची कूद और जेवलिन थ्रो के लिए जूतों के जो किल होते हैं बारह एम एम लंबा होता है। और नॉन सिंथेटिक ट्रैक पर सभी स्पर्धाओं के लिए पच्चीस एम एम लंबाई किल की होती है। तो यहाँ पे इनमें से कोई नहीं आपका राइट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर एट है, रक्त अल्पता एवं रक्तगत अव्यवस्था का कारण है। What caused anaemia and blood disorders. तो इसका मेन कारण है विटामिन बी ट्वेल्व की कमी। विटामिन बी ट्वेल्व को साइनोकोबालामिन कहा जाता है। इसकी कमी से पर, पर्निशस एनीमिया एंड इसको अधिक कमी से स्नायुविक दोष उत्पन्न हो जाते हैं। क्वेश्चन नंबर नौ है, नेहरू कप जुड़ा हुआ है। तो नेहरू कप फुटबॉल से संबंधित है। यह कप फुटबॉल का अंतर्राष्ट्रीय स्वर्ण कप होता है। क्वेश्चन नंबर दस है, बिज्जी ट्रॉफी जुड़ा हुआ है। दोस्तों बिज्जी ट्रॉफी जो है क्रिकेट से जुड़ा हुआ है।
क्वेश्चन नंबर ग्यारह है, निम्न में से किन देशों ने 1930 में आरंभ हुए वर्ल्ड कप सॉकर चैंपियनशिप के खिताब चार चार बार जीते हैं? दोस्तों जो फुटबॉल फीफा वर्ल्ड कप है उसकी शुरुआत हुआ था तेरह जुलाई 1930 में उरुग्वे की राजधानी मोंटेवीडियो में, और बाईसवां फीफा वर्ल्ड कप जो है 2022 दोहा कतर में हुआ है। एंड तेईसवां फीफा वर्ल्ड कप 2026 संयुक्त राज्य अमेरिका, मेक्सिको, कनाडा में होगा। एंड जो 2022 का बाईसवां फीफा वर्ल्ड कप है दोहा कतर में हुआ था, इसके जो विजेता है वह अर्जेंटीना है, जो अभी तक में तीसरा बार विजेता हुआ है अर्जेंटीना। उन्नीस सौ अठहत्तर, उन्नीस सौ छियासी, दो हज़ार बाईस, तीन बार हो चुका। जबकि यहाँ पे ब्राज़ील जो है पांच बार हो चुका है, यहाँ पे चार बार पूछा हुआ है। एंड इटली और जर्मनी चार चार बार हो चुके हैं, तो यहाँ पे इटली और जर्मनी आपका राइट आंसर हो जाएगा, option number D. Question number बारह है, पचे हुए वसा को ऊर्जा में प्रयुक्त होने लायक बनने में कितना समय लगता है? How many times does it take for digested fat to be used to energy. तो दोस्तों पचे हुए वसा को ऊर्जा में प्रयुक्त होने लायक छः घंटा का समय लग जाता है, जबकि जो कार्बोहाइड्रेट होता है तुरंत ऊर्जा में प्रयुक्त हो जाता है और तीन से चार घंटे के अंदर वो पाचन हो जाता है उसका। इसलिए कार्बोहाइड्रेट को इंस्टेंट एनर्जी सोर्स कहा जाता है। जबकि एक ग्राम कार्बोहाइड्रेट एंड प्रोटीन में फोर पॉइंट वन कैलोरी ऊर्जा प्राप्त होती है, जबकि एक ग्राम वसा में फैट में नाइन पॉइंट वन कैलोरी ऊर्जा प्राप्त होती है। लेकिन वसा को पचने में देर तक समय लगता है, ठीक है, इसलिए वसा युक्त भोजन आप करेंगे तो बहुत देर तक भूख नहीं लगता है। तो जो एथलीट होते हैं उनको तुरंत अगर एक्टिविटीज़ करना है तो उसके पहले उसको कार्बोहाइड्रेट की मात्रा ज़्यादा देना चाहिए, वसा की नहीं। क्वेश्चन नंबर तेरह है, एशियन खेल के जनक कौन थे? तो दोस्तों एशियन खेल के जनक जो है उनको शुरू करने का श्रेय महाराजा प्रोफेसर गुरुदत्त सोंधी को जाता है। जिस प्रकार आधुनिक ओलंपिक खेल को शुरू करने का श्रेय बैरन पियरे डी कुबर्टिन को जाता है, इसलिए बैरन पियरे डी कुबर्टिन को ओलंपिक आधुनिक ओलंपिक का पितामह कहा जाता है। उसी तरह एशियन खेल के पितामह गुरुदत्त सोंधी को कहा जाता है। ये गवर्नमेंट कॉलेज लाहौर के प्रिंसिपल थे पहले, और प्रोफेसर गुरुदत्त सोंधी ने 1948 में लंदन में आयोजित ओलंपिक खेलों के दौरान एशियन गेम फेडरेशन का गठन किया था, जिससे पहली बार एशियन खेलों का आयोजन संपन्न हुआ। प्रथम एशियन खेल उन्नीस सौ इक्यावन भारत के नई दिल्ली में नेशनल स्टेडियम में शुरू किया गया था। क्वेश्चन नंबर चौदह है, ओलंपिक का ध्येय यानी कि जो मोटो है सन 1924 में आधिकारिक हो गया, यानी कि ओलंपिक में शामिल किया गया आधिकारिक रूप से। आ, उसको कितने बना, किसने बनाया था? कुबर्टिन के मित्र ने। कौन थे कुबर्टिन के मित्र? हेनरी डिडॉन। जैसा कि आप जानते हैं ओलंपिक मोटो जो है हेनरी डिडॉन ने बनाया हुआ था और उन्होंने तीन शब्द दिए थे, सीटियस, अल्टियस, फोर्टियस, जिसका अर्थ होता है फास्टर, हायर, स्ट्रांगर, यानी और तेज और ऊंचा और बलशाली। लेकिन एक चौथा शब्द जुड़ गया है कम्युनिटर, जिसका अर्थ होता है टुगेदर, यानी एक साथ। क्वेश्चन नंबर पंद्रह है, अभिप्रेरणा सामान्य क्रियाकलापों का प्रभाव है जो प्राणी के व्यवहार को इंगित और निर्देशित करता है। इस परिभाषा को किसने दिया है? तो दोस्तों इस परिभाषा को दिया है जॉनसन ने। क्वेश्चन नंबर सोलह है, किसी वस्तु की गति के परिणाम स्वरूप उत्पन्न होने वाली ऊर्जा क्या कहलाती है? The energy product as result of the motion of an object is called. तो गति के परिणाम स्वरूप जो ऊर्जा उत्पन्न होती है उसे हम गतिज ऊर्जा यानी कि काइनेटिक एनर्जी कहते हैं। क्वेश्चन नंबर सत्रह है, प्रोटीन का पाचन होता है। तो दोस्तों असेंडिंग कोलन, कोलन में बड़ी आंत में तो होता ही नहीं है, ठीक है। जो डिसेंडिंग कॉलम में भी नहीं होगा, पैंक्रियाज में होता है, बट यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, उदर एवं छोटी आंत में, स्टोमच एंड स्मॉल इंटेस्टाइन यानी पेट और छोटी आंत में, ठीक है। तो जो हमारा स्टोमच यानी आमाशय होता है उसमें जठर ग्रंथि होती है जिससे पेप्सिन, रेनिन, गैस्ट्रिक लाइपेज जठर रस स्रावित होता है। तो pepsin, rennin, gastric lipase, pepsin जो है प्रोटीन को पाचन करता है, प्रोटीन को पेप्टोन में बदलता है। एंड जो गैस्ट्रिक लाइपेज होता है वसा को पाचन करता है, वसा को फैटी एसिड ग्लिसरॉल में बदलता है। एंड जो रेनिन होता है दूध को कैसीन में बदलता है, ठीक है, दूध को पाचन में सहायक होता है। जो प्रोटीन का पाचन आरंभ होता है, जैसे कि आप जानते हैं जो पाचन का आरंभ होता है मुख से ही हो जाता है, मुख में लार ग्रंथियों से लार स्रावित होता है जिसमें टालिन नामक एंजाइम स्रावित होता है, जिसमें वो कार्बोहाइड्रेट यानी कि स्टार्च को पचाने में मदद करता है। तो पाचन तो आरंभ हो जाता है हमारे मुख से, लेकिन प्रोटीन का पाचन जो है आमाशय यानी कि स्टोमच से स्टार्ट होता है। आमाशय यानी स्टोमच में पेप्सिन नामक एंजाइम से शुरू होता है। एंड छोटी आंत के जो पहला भाग होता है, छोटी आंत के तीन भाग होते हैं, डोडिनम, जेजुनम, इलियम। तो जो डोडिनम होता है उसमें अग्नाशय की नली और पित्ताशय की नली जुड़ी होती है, जिससे अग्नाशय से स्रावित होने वाले हार्मोन एमाइलेज, लाइपेज, ट्रिप्सिन आकर के भोजन में मिलती है छोटी आंत के डोडिनम में। और पित्ताशय से पित्तरस आकर के मिलता है छोटी आंत के डोडिनम में भोजन में। तो जो हमारा अग्नाशय से स्रावित होने वाले जो हार्मोन है एमाइलेज जो है कार्बोहाइड्रेट का पाचन करता है, कार्बोहाइड्रेट को ग्लूकोज में बदलता है। जो लाइपेज होता है वसा को पित्तरस के सहायता से फैटी एसिड और ग्लिसरॉल में बदलता है। और ट्रिप्सिन जो होता है वो प्रोटीन को, जो आमाशय में प्रोटीन को पेप्टोन में बदला था, उस पेप्टोन को पॉलीपेप्टाइड में बदल देता है। इस प्रकार हम कह सकते हैं कि जो प्रोटीन का पाचन होता है उदर और छोटी आंत में यानी स्टोमच एंड स्मॉल इंटेस्टाइन में होता है। क्वेश्चन नंबर अठारह है, इनसाइड ट्रैक इनमें से किसकी आत्मकथा है? दोस्तों inside track is the autobiography of own whom of the following. तो दोस्तों इनसाइड जो ट्रैक है आत्मकथा है कार्ल लेविस की, यहाँ कार्ल्स नहीं है, कार्ल लेविस है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर उन्नीस है, टू हेल विद हॉकी इनमें से किसकी आत्मकथा है? तो दोस्तों to hell with hockey hockey के महान खिलाड़ी असलम शेर खां की आत्मकथा है। क्वेश्चन नंबर बीस है, हॉकी वर्ल्ड कप आरंभ करने वाला देश है। दोस्तों जैसा कि आप जानते हैं हॉकी वर्ल्ड कप की कल्पना प्रथम बार पाकिस्तान के एयर मार्शल नूर खान ने की था, किया था। लेकिन जब हॉकी हॉकी वर्ल्ड कप उन्नीस सौ इकहत्तर में हुआ था, उस टाइम जो है वो बांग्लादेश और भारत का जो विभाजन था उस घटना के कारण जो है पाकिस्तान में आयोजित नहीं हुआ। तो प्रथम हॉकी वर्ल्ड कप जो है उन्नीस सौ इकहत्तर के बार्सिलोना स्पेन में आरंभ हुआ। तो यहाँ पे कोई भी ऑप्शन राइट नहीं होगा, अगर माना जाएगा तो पाकिस्तान हो सकता है, बट प्रथम पाकिस्तान में आयोजित नहीं हुआ। अगर शुरू करने की कल्पना की बात करेगा तो पाकिस्तान है, जबकि प्रथम बार हुआ था आपका बार्सिलोना स्पेन में। क्वेश्चन नंबर इक्कीस है, इनमें से कैल्शियम की प्राप्ति का सबसे अच्छा साधन कौन है? Which of the following the best source of calcium. दोस्तों दूध जो है कैल्शियम की प्राप्ति का सबसे अच्छा स्रोत होता है। आधे लीटर दूध में लगभग 0.6 ग्राम कैल्शियम पाया जाता है। भोजन में कैल्शियम की कमी के कारण उपापचयिक यानी कि मेटाबॉलिज्म क्रिया प्रभावित होती है। क्वेश्चन नंबर बाईस है, निम्न में से कौन सा कप महिला बैडमिंटन पुरुष प्रतियोगिता में प्रदान किया जाता है? दोस्तों उबेर कप और थॉमस कप दोनों बैडमिंटन से संबंधित है, लेकिन थॉमस कप पुरुष से संबंधित है और उबेर कप जो है महिला बैडमिंटन से संबंधित है। क्वेश्चन नंबर तेईस है, आरामदायक आसन है। Which of the most comfortable asana. तो दोस्तों आरामदायक आसन जो है आपका शवासन है। शवासन, शशांकासन, मकरासन आदि आरामदायक या विश्रामदायक आसन होते हैं। तो यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा शवासन।
शवासन में शरीर शव की तरह हो जाता है, कोई मूवमेंट नहीं होता, केवल सांस अंदर बाहर आराम से लिया जाता है। इस आसन को नियमित पंद्रह से बीस मिनट किया जाए तो दिमाग शांत हो जाता है तथा उच्च रक्तचाप, हाई ब्लड प्रेशर जो है वो सामान्य हो जाता है। क्वेश्चन नंबर चौबीस है, आदेश का संबंध है, कमांड इज रिलेटेड टू। तो कमांड जो है दोस्तों वह किसमें दिया जाता है? तो यहाँ पे चौबीस का सी हो जाएगा, शिविर में। जैसे कि Physical Education में शिक्षण के विभिन्न विधियों में अपनाई जाती है, जिसमें से एक विधि आदेश विधि या कमांड विधि है। इसके अंतर्गत आदेश या द्वारा विद्यार्थियों को बताया गया जाता है कि क्या, कब और कैसे किया जाता है। यह स्पष्ट आदेश का संबंध कमांड से होता है। यहाँ पे कमांड आपका राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर पच्चीस है, निम्न में से जल के संक्रमण से फैलने वाली बीमारी है। Which of the following is disease spread by water contamination. तो दोस्तों जैसे कि आप जानते हैं मलेरिया जो है वो मच्छर के काटने से फैलता है, टीटनेस जो है बैक्टीरिया से फैलता है, एंड यहाँ पे जो पेचिस है वो जल के संक्रमण से फैलता है, निमोनिया वायु संक्रमण से फैलता है। क्वेश्चन नंबर छब्बीस है, भारत में खुले प्रथम शारीरिक शिक्षा महाविद्यालय का नाम है। Which of the name, what is the name of first physical education college of opened in India. तो दोस्तों फर्स्ट शारीरिक शिक्षा महाविद्यालय की अगर बात करेगा तो Y M C A college of physical education और फर्स्ट भारत में खुले फर्स्ट राष्ट्रीय महाविद्यालय बात करेगा तो Lakshmibai college of physical education Gwalior हो जाएगा। तो यहाँ पे पूछा है भारत में खुले प्रथम शारीरिक शिक्षा महाविद्यालय का नाम क्या है? Y M C A college of physical education. दोस्तों वाई एम सी ए की जो स्थापना हुआ था सबसे पहले इंग्लैंड में के लंदन में छः जून अठारह सौ चौवालीस में जॉर्ज विलियम के द्वारा किया गया था। इसका हेडक्वार्टर जो जिनेवा स्विट्जरलैंड है। एंड अमेरिका में अठारह सौ तिरासी में स्प्रिंगफील्ड कॉलेज में, फिर अमेरिका से ही आए हुए विशेषज्ञ हैरी क्रोबक ने उन्नीस सौ बीस में चेन्नई मद्रास में भारत में स्थापित किया Y M C A college of physical education, जो भारत में खुला प्रथम शारीरिक शिक्षा महाविद्यालय है। क्वेश्चन नंबर सत्ताईस है, किस विधि का प्रयोग ऊंचे स्तर के खिलाड़ियों द्वारा लचीलापन हासिल करने में किया जाता है, जिसमें अधिकतम मांसपेशी शिथिलन हासिल करने के एक प्रयास में इसे खींचने से पहले मांसपेशी संकुचन का प्रयोग शामिल होता है। जैसा कि जानते हैं ये लचीलापन हासिल करने की विधि है और इस लचीलापन फ्लेक्सिबिलिटी हासिल करने की विधि है static, ballistic, static, dynamic, P N F method. तो ये जो है पी एन एफ मेथड के अंतर्गत आएगा, यानी कि प्रोप्रायोसेप्टिव न्यूरोमस्कुलर फैसिनेशन, इसको पी एन एफ मेथड भी कहा जाता है शॉर्ट में।
इस तकनीक या विधि का प्रयोग उच्च श्रेणी के प्रगतिशील खिलाड़ियों द्वारा लचक में वृद्धि करने के लिए किया जाता है। इस टेक्निक में खिंचाव से पहले मांसपेशी को संकुचन किया जाता है ताकि मांसपेशी को अधिक से अधिक शिथिल किया जा सके। क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस है, एड्स शरीर के किस भाग पर आक्रमण करता है? दोस्तों यह सीधे इम्यून सिस्टम पर आक्रमण करता है, रोग प्रतिरोधक तंत्र पर। यह एच I we यानी कि ह्यूमन इम्यूनो डिफिशियंसी वायरस के द्वारा उत्पन्न होने वाला रोग है और इसमें रोग प्रतिरोधक क्षमता समाप्त हो जाती है, जिससे कार्य करने में परेशानी होती है, कमजोरी आ जाती है। क्वेश्चन नंबर उन्नीस है, उनतीस है दोस्तों कि एम्यू एमोबियासिस एमोबियासिस हेतु उत्तरदायी जीवाणु किस प्रकार मानव शरीर में प्रविष्ट होते हैं? तो एमोबियासिस हेतु उत्तरदायी जो जीवाणु है वो मानव शरीर में स्पर्श के माध्यम से प्रविष्ट होते हैं, स्पर्श के माध्यम से, थ्रू टच। तो दोस्तों ये था आज के सेशन में उनतीस MCQ questions. I hope कि सभी क्वेश्चंस आपको अच्छे से समझ में आए होंगे। जो भी क्वेश्चंस में डाउट होगा कमेंट में जरूर बताइए और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर कीजिए जिससे और लोगों तक वीडियो पहुंच सके। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो प्रैक्टिस में, तब तक के लिए जय हिंद।